नमस्कार, मैं शिवम, आप देख रहे हैं online news india. चार महीने पहले पप्पू यादव ने एक खुलासा किया था। बिहार में खुलासा हुआ था कि राजीव प्रताप रूडी, जो भारतीय जनता पार्टी के स्पोक पर्सन हैं और सांसद हैं, उनके दफ्तर पर 50 एंबुलेंस खड़ी हुई थी। 50 एंबुलेंस उस महामारी के दौरान खड़ी थी। महामारी में लोग मर रहे थे, एंबुलेंस की भारी किल्लत थी, मरीज बिना एंबुलेंस के तड़प तड़प के जान छोड़ रहे थे। उस कोरोना महामारी के दौरान राजीव प्रताप रूडी अपने दफ्तर पर 50 एंबुलेंस खड़ी करके रखे थे और इसी खुलासे के बाद पप्पू यादव को जेल में भेज दिया गया। पिछले चार महीने से पप्पू यादव जेल के अंदर बंद हैं, लेकिन आज एक और खुलासा हुआ है, एक और खुलासा हुआ है और ये बात निकल के सामने आई है कि वो 50 एंबुलेंस किन कारणों से वहां पे खड़ी कराई गई थी और किस तरह के काम उन एंबुलेंस से लिया जा रहा है, उसका एक खुलासा हुआ है। सबसे पहले आपको ये चार महीने पहले की खबर दिखाते हैं। इस खबर को देखिए, फिर इसके बाद अभी जो खबर निकल के आई है उस पर चर्चा करेंगे। ये खबर देखिए, न्यूज नेशन की खबर है। पप्पू यादव ने 50 एंबुलेंस खड़ी रहने पर बीजेपी सांसद को घेरा। भारतीय जनता पार्टी के सांसद राजीव प्रताप रूडी अपने दफ्तर पर 50 एंबुलेंस खड़ी करके रखे थे। काफी ज्यादा फजीहत हुई थी उस समय उनकी। अब आपको आज की खबर दिखाते हैं। ये देखिए, बिहार से खबर आई है कि राजीव प्रताप रूडी के सांसद निधि से खरीदी गई एंबुलेंस में पकड़ी गई शराब, चालक गिरफ्तार। यह तस्वीर आप देखिए, राजीव प्रताप रूडी एंबुलेंस के ऊपर लिखा हुआ है और उसके अंदर भारी मात्रा में शराब पकड़ी गई है। और कितनी भारी मात्रा है इसका भी अंदाजा आप थोड़ा सा लगा लीजिए, 280 लीटर, जी हां, 280 लीटर शराब बरामद की गई है राजीव प्रताप रूडी के सांसद निधि से आने वाली एंबुलेंस के अंदर। ये एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ है बिहार के अंदर। इससे साफ तौर से पता चलता है कि नीतीश बाबू जो दावा करते हैं कि बिहार शराब मुक्त है, और वो भारतीय जनता पार्टी जो संस्कारों की पार्टी अपने आप को कहती है और जो कहती है कि हम जनता के हित के लिए काम करते हैं, वो किसके हित के लिए काम कर रहे हैं वो सारी चीजें आप देख लीजिए। कोरोना महामारी के दौरान इन एम्बुलेंसों का प्रयोग नहीं किया गया था। राजीव प्रताप रूडी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बात कहे थे कि हमारे पास ड्राइवर नहीं है और ड्राइवर की किल्लत के वजह से, ड्राइवर ना होने की वजह से हम इन एम्बुलेंसों को चलवा नहीं सकते। और उसके बाद फिर अब देखिए कि शराब ढोने के लिए कैसे इनके पास ड्राइवर आ गए। इसके पहले भी एक खबर आई थी, खबर आई थी आप देखिए कि एम्बुलेंस में बालू ढुलवा रहे बीजेपी सांसद पप्पू यादव ने ट्वीट करके कहा, इसके लिए ड्राइवर कहां से आए।
मतलब मरीजों को ले जाने और ले आने के लिए केवल ड्राइवर नहीं है और पर्सनल जितने भी काम हैं उसके लिए ड्राइवर मौजूद हैं राजीव प्रताप रूडी के पास। ये वीडियो देखिए, फुल स्क्रीन पे आप ये वीडियो देखिए और आप इस चीज को समझिए कि कैसे कैसे राजीव प्रताप रूडी उन एम्बुलेंस में शराब ढुलवा रहे हैं जिस एम्बुलेंस में मरीजों को ले जाया जाना चाहिए था। बिहार की स्वास्थ्य व्यवस्था बहुत अच्छी नहीं है। बाढ़ का प्रकोप अक्सर बिहार में बना रहता है। हर साल बाढ़ का प्रकोप बिहार में आता है और कोरोना महामारी त्रासदी के दौरान सैकड़ों लोगों की जान एम्बुलेंस की कमी के कारण गई। लेकिन तब तब भी राजीव प्रताप रूडी इन एम्बुलेंसों को उन लोगों के लिए नहीं चालू करवा पाए जो लोग तड़प तड़प के मर रहे थे। और आज उसी एम्बुलेंस से शराब धोने का काम किया जा रहा है। ये असलियत निकल के आ रही है। ये आगे खबर देखिए क्या है। बिहार में बीती रात गुप्त सूचना के आधार पर छपरा के भगवान बाजार थाना पुलिस ने भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता व पूर्व केंद्रीय मंत्री और स्थानीय सांसद राजीव प्रताप रूडी के सांसद निधि से पंचायतों को दी गई एम्बुलेंस में 280 लीटर देसी शराब के साथ चालक को गिरफ्तार किया गया। पुलिस ने नाकाबंदी लगाकर जब एम्बुलेंस को रोका तो एम्बुलेंस चालक पुलिस टीम पर गाड़ी चढ़ाने की नीयत से गाड़ी भगाने लगा। किसी तरीके से पुलिस की टीम ने अपनी जान बचाकर एम्बुलेंस का पीछा करना शुरू किया। इस दौरान एम्बुलेंस को रोककर चालक और अन्य भागने की कोशिश करने लगे। पुलिस की टीम खदेड़कर चालक को पकड़ लिया, जबकि अन्य भागने में सफल रहे। ये चीज आप समझिए कि मतलब उस चालक के अंदर इतना गुर्दा था कि वो पुलिस वालों के ऊपर एम्बुलेंस चढ़ाने की कोशिश की। ये ताकत कहां से आई, ये आप समझ रहे होंगे, भली भांति समझ रहे होंगे कि एम्बुलेंस के चालक के अंदर ये ताकत कहां से आई कि वो पुलिस वालों के ऊपर गाड़ी चढ़ाने की कोशिश कर रहा था। इसके साथ पप्पू यादव का ट्वीट आया है। पप्पू यादव का ट्वीट हम आपको दिखाते हैं। पप्पू यादव पिछले चार महीने से जेल के अंदर बंद हैं। उनका गुनाह मात्र इतना था कि वो राजीव प्रताप रूडी के दफ्तर पर खड़ी एम्बुलेंस को एक्सपोज करने का काम किए थे, राजीव प्रताप रूडी को एक्सपोज करने का काम किए थे और सजा में उनको पिछले चार महीने से जेल के अंदर डाल दिया गया है। खबर देखिए, ऊपर में नाम स्वर्ण अक्षरों में अंकित है, नीचे शराब का बोरा। एम्बुलेंस का ऐसा अभिनव प्रयोग बिहार के बीजेपी के नेताओं के संरक्षण में हो रहा है। मुख्यमंत्री, आप शराबबंदी का गुणगान कीजिए, आपका सहयोगी दल बीजेपी शराब की तस्करी करवाएगी। आप भी जरा सोचिए कि इससे बढ़िया गठजोड़ क्या हो सकता है कि नीतीश बाबू दावा करते फिरते हैं कि बिहार के अंदर शराब की एक बूंद आपको नहीं मिलेगी, वहीं उसकी सहयोगी जो पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, उनके नेता उनके सांसद शराब की तस्करी करवा रहे हैं। इस तरह के दृश्य निकल के सामने आ रहे हैं बिहार से। चौंकाने वाला दृश्य है और समझने के लिए आपको मजबूर कर देगा कि बिहार में आखिर हो क्या रहा है। बिहार में कुशासन का दावा करने वाली नीतीश सरकार कैसे दुशासन बन गई है वहां पे, वो चीजें आप देख सकते हैं। हर रोज हमारे सामने ऐसी खबरें आती हैं कि स्वास्थ्य व्यवस्थाओं की नाकामी की वजह से लोगों ने दम तोड़ दिया, कई सारे लोगों की जान चली गई, एम्बुलेंस मौके पे ना पहुंच पाने के कारण लोगों की जान चली गई। और एम्बुलेंस को इस काम में लगाया गया है कि वहां पे आप शराब ढोइए, शराब की बिक्री कराइए, होम डिलीवरी चल रही है शराब की, इन कामों के लिए लगाया गया है एम्बुलेंस को। आप समझ सकते हैं कि इनकी संवेदनशीलता कितनी है और जनता के प्रति कितने ज़्यादा ये जिम्मेदार हैं, जनता के प्रति कितने ज़्यादा ये जवाबदेही अपनी रखते हैं, ये सारी चीज़ें आप समझ सकते हैं। सोशल मीडिया पे काफ़ी ज़्यादा भद्द चलाई जा रही है इस चीज़ को लेकर। इसके साथ हम आपको एक वीडियो और दिखाते हैं। ये वीडियो थोड़ा पुराना है और इसी वीडियो के आधार पर पप्पू यादव पिछले चार महीनों से जेल की सज़ा काट रहे हैं। यह वीडियो है कोरोना महामारी के दौरान का, जब 50 एम्बुलेंस राजीव प्रताप रूडी के दफ्तर पर खड़ी थी। यह वीडियो देखिए आप, फिर आप फैसला कीजिए कि असल में गुनाहगार कौन है, जनता का गुनाहगार कौन है और जनता तक जरूरी चीजें कौन पहुंचने नहीं दे रहा है। वीडियो देखिए आप।
मैं इंक्वायरी की मांग करता हूं और यहां के सिविल सर्जन पे अविलंब कार्रवाई होनी चाहिए, मुकदमे लगने चाहिए कि ये एंबुलेंस यहां क्यों। मैं जांच का विषय मैं उठाता हूं।
सांसद द्वारा हर गांव में।
नहीं समझ में आता कहां पर एंबुलेंस है। जब सात हजार बारह हजार रुपया एक किलोमीटर का एंबुलेंस माफिया, इंटायर क्रिमिनल और माफिया, ये सांसद के जो पैसे नहीं है सर, ये जनता का पैसा, एमपी लैड्स जनता का पैसा होता है।
तो जिस तरह का तानाशाही रवैया बिहार सरकार के द्वारा अपनाया जा रहा है कि जो सच को उजागर करेगा उसे जेल के अंदर डाल दिया जाएगा, इसको लेकर आपकी राय क्या है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इस तरह किसी और खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।